हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CDP यानी कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बारे में। तो दोस्तों, प्रीवियस ईयर में CDP में जो 12 जनवरी 2022 की जो शिफ्ट थी उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए थे तो उसके बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन उसमें पूछे गए थे। इसका डिटेल PDF भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी लोग इन क्वेश्चन का आंसर देने की भी पहले कोशिश करना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है ये है आपका, बाल विकास में डैश से डैश तक होने वाली वृद्धि व बदलाव का अध्ययन किया जाता है। तो इसमें आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला है इसमें जन्म से माध्यमिक बाल्यावस्था तक, सेकंड है इसमें जन्म से किशोरावस्था तक, और थर्ड है इसमें गर्भधारण से माध्यमिक किशोरावस्था तक, और चौथा इसमें लास्ट ऑप्शन गर्भधारण से माध्यमिक बाल्यावस्था तक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, आप ट्राई करो इसे आंसर देने की। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका जो होगा गर्भधारण से किशोरावस्था तक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको कथन और तर्क दे रखे हैं तो इनको पहले आपको रीड करना है। जो कथन है, कथन में कह रहा है कि कथन ए, बच्चों के विकास के मार्ग व प्रगति का सटीकता से पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता। और जो तर्क कह रहा है वो कह रहा है आनुवंशिकता व पर्यावरणीय कारकों के अनूठा संयोजन बच्चों में अलग अलग बदलाव का मार्ग तय करते हैं। तो इसमें आपको फिर नीचे से इनका राइट आंसर चुनना है तर्क और कथन ये पढ़ने के बाद। पहले इसमें कह रहा है ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है, ये कह रहा है। सेकंड इसमें कह रहा है ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए को सही व्याख्या नहीं करता। थर्ड है इसमें ए सही है लेकिन आर गलत है। और चौथा है इसमें ए और आर दोनों गलत है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो 1 है, ये वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और आर दोनों सही हैं और जो आर जो है ए की सही व्याख्या कर रहा है, तो ये होगा इसका राइट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका समाजीकरण। तो समाजीकरण का अर्थ क्या है तो इसको आपको बताना है। पहला ऑप्शन है समाज के रीति रिवाजों को पारित करने की एक सरल प्रक्रिया है। सेकंड है आपका जटिल प्रक्रिया है जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूप से होती है। थर्ड है व्यवस्थित तरीके से होने वाली रैखिक प्रक्रिया है। और लास्ट है इसमें औपचारिक प्रक्रिया है जो केवल परिवार द्वारा नियोजित की जाती है। तो ये जो होगा इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर जो सेकंड है, यह एक जटिल प्रक्रिया है जो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूप से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमूर्त संक्रियात्मक चरण के विद्यार्थियों के लिए शिक्षिका को ए जो पहला जो है ऑप्शन पदानुक्रम संबंधों को दर्शाने के लिए आरेखों का प्रयोग करना चाहिए। सेकंड है इसमें परिकल्पनात्मक सोच को विकसित करने के लिए समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए। थर्ड है इसमें अमूर्त समस्याएं नहीं प्रस्तुत करनी चाहिए। और लास्ट है इसमें समस्याओं को सुलझाने और वैज्ञानिक तर्क देने के अवसर उपलब्ध करवाने चाहिए। तो ये चार ऑप्शन है, तो इस हिसाब से इसका जो राइट आंसर होगा ये आप देख लो। इसमें पहला ये जो ऑप्शन कह रहा है ए सी और डी, सेकंड है इसमें बी सी और डी, थर्ड है इसमें ए बी और सी, लास्ट है इसमें ए बी और डी। तो ऊपर से कौन कौन से ऑप्शन आपको सही दिखाई दे रहे हैं ये आप रीड कर लो। पहले ए ऑप्शन ये हो गया, बी सी और डी। तो इसमें जो एक जो रॉन्ग जो लग रहा है वो है आपका ऑप्शन नंबर जो सी, ये रॉन्ग लग रहा है। तो इसमें पहला जो है पदानुक्रम संबंधों को दर्शाने के लिए आरेखों का प्रयोग करना चाहिए, ये भी सही लग रहा है। और सेकंड परिकल्पनात्मक सोच को विकसित करने के लिए समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए, ये भी सही है। थर्ड वाला रॉन्ग है। और लास्ट क्या है, समस्याओं को सुलझाने के लिए वैज्ञानिक तर्क देने के अवसर उपलब्ध कराने चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए बी और डी। तो ए बी डी कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ये दिख रहा है आपका ऑप्शन नंबर 4। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इसका यदि आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और ग्रुप में ज्वाइन होना होगा। इन टेलीग्राम चैनल और ग्रुप का लिंक हम इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। आप सिंपली टेलीग्राम पर जाकर ENotes Online सर्च करोगे तो वहाँ भी हमारा चैनल दिखाई देगा। तो फिलहाल हम इसका लिंक इसमें डाल ही देंगे, तो आप वहाँ से इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संयोजन और समावेशन किसकी पूरक प्रक्रियाएं हैं? पहले इसमें दे रखा है अनुकूलन की, सेकंड है इसमें सीखने का निकटस्थ क्षेत्र, थर्ड है इसमें संरचनात्मक चित्रण और चौथा इसमें अग्रिम आयोजन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 1 अनुकूलन।
नेक्स्ट है 6 जो है क्वेश्चन है, बच्चे के सीखने के संदर्भ में जीन पियाजे डैश डैश को जबकि लेव वाइगोत्स्की डैश डैश को महत्व देते हैं। तो इसमें आपको ये ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसमें से आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। पहला इसमें दे रखा है परिपक्वता और सांस्कृतिक उपकरण, सेकंड दे रखा है इसमें पुनर्बलन और स्कीमा में बदलाव, और थर्ड दे रखा है इसमें वेदन और अभ्यास पुनर्बलन। तो ये तीन ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो इनमें से आपको इसका राइट आंसर देना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा इसका राइट आंसर परिपक्वता जीन पियाजे कहते हैं और लेव वाइगोत्स्की सांस्कृतिक उपकरण को महत्व देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 8 नंबर वाला, कैरोल गिलगिन ने लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास की समालोचना करते हुए तर्क रखा कि कोहलबर्ग नारीवादी नैतिकता जो डैश डैश पर बल देती है को नकारते हैं। तो जो नारीवादी नैतिकता इसमें कोहलबर्ग ने इन्होंने कहा था कि जो देखभाल की जो नैतिकता होती है उस पर वह बल देती है और उसको जो नकारते हैं कोहलबर्ग, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हावर्ड गार्डनर ने बहुवृद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित किया या प्रतिपादित किया कि संज्ञानात्मक क्षमता बुद्धिमत्ता के निर्धारण की एकमात्र विशेषता है। थर्ड, इसमें बुद्धिमत्ता को मापने के लिए वृद्धि लब्धि की संरचना प्रतिपादित की। और लास्ट है, 4 गुणनखंड के आधार पर 16 अलग प्रकार की बुद्धिमत्ता का विस्तार पूर्वक उल्लेख किया गया है। तो हावर्ड गार्डनर ने, तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, बहुवृद्धि का सिद्धांत प्रतिपादित किया था इन्होंने। ये क्वेश्चन लगभग सभी जगह देखने को मिलता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षा को किस पर बल देना चाहिए? पहला इसमें दे रखा है संकल्पनात्मक समझ, सेकंड गैर संदर्भित विषय वस्तु, थर्ड रटकर सीखना, और चौथा इसमें दे रखा है परीक्षाओं के लिए सीखना। तो इसमें से इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जो संकल्पनात्मक समझ। तो इस पर बल देना चाहिए शिक्षा को राष्ट्रीय शिक्षा 2020 के अनुसार।
11वां क्वेश्चन है, बाल केंद्रित शिक्षण में सीखना मुख्यतः किस प्रकार होता है? तो बाल केंद्रित शिक्षण में इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, पहला जो ऑप्शन दे रखा आपको, ये दे रखा आपका शिक्षकों द्वारा प्रत्यक्ष निर्देश द्वारा, सेकंड है इसमें पाठ्य पुस्तकों द्वारा, थर्ड है इसमें अधिगमकर्ताओं के निष्क्रिय सुनने से, और चौथा दे रखा है विविध स्रोतों का अन्वेषण करके। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो चौथा है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला इसमें जो 12वां वाला क्वेश्चन है ये पढ़ लो आप। कथन इसमें दे रखा है, बच्चों को जेंडर उपयुक्त व्यवहार के संकेत शैशवावस्था के चरण से ही मिलने शुरू हो जाते हैं, ये कथन है। और तर्क इसमें दे रखा है, बचपन में अलगाव व वंचित होने के सामाजिक अनुभव बच्चों में अपूरणीय क्षति कर सकते हैं। तो इसमें ये तर्क है। पहला इसमें कूट दे रखा है, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। सेकंड है इसमें ए और आर दोनों सही है लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। थर्ड है इसमें ए और ए सही है लेकिन आर गलत है। और चौथा इसमें दे रखा है ए और आर दोनों गलत हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, आप दोबारा से कथन और तर्क पढ़ लो। तो 12वें वाले का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो सेकंड है ये इसका राइट आंसर होगा। ए और आर दोनों सही है परंतु जो आर है ए की सही व्याख्या नहीं करता। आर यानी कि जो तर्क है ये कथन की सही व्याख्या नहीं करता। तो ऑप्शन नंबर जो 2 होगा ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। 13वां क्वेश्चन है, शिक्षकों को बच्चों के मूल्यांकन का विवरण उनके अभिभावकों को देना चाहिए, जिससे पहले इसमें अभिभावकों को बच्चों की पहचान कर उसे सही ढंग से नामांकित कर पाए, मंदबुद्धि, बुद्धिमान इत्यादि के रूप में। सेकंड इसमें अभिभावकों की अपने बच्चों के सीखने के बारे में समझ बन सके। थर्ड है इसमें अभिभावक जान पाए कि उनका बच्चा क्या नहीं कर सकता। और चौथा है इसमें अभिभावक अपने बच्चों की तुलना कक्षा के बाकी बच्चों से कर पाए। तो ये चौथा ये ऑप्शन है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 13वें वाले का ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सेकंड है, अभिभावकों की अपने बच्चों के सीखने के बारे में समझ बन सके, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 नंबर का, सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समूहों के छात्रों की अवधारणा सुनिश्चित करने के लिए शिक्षकों को सुनिश्चित करना चाहिए कि वे घर पर ट्यूशन लें। सेकंड है इसमें उन्हें स्मरण आधारित बहुत सारे कार्य पत्रक दिख जाएं। और थर्ड है इसमें स्कूल आने की उनकी रुचि कम न हो।
और चौथा है इसमें गैर संदर्भित पाठ्यचर्या का पालन हो। और तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले मैंने आपको जो ये 14 वाला जो क्वेश्चन दे रखा है इसका राइट आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। इसका राइट आंसर में आपको जब कमेंट आपके सब आ जाएंगे तो उसका जो कमेंट का जो आंसर होगा मैं नीचे कमेंट बॉक्स में पिन भी कर दूंगा और टेलीग्राम पे भी आपको मिल जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस प्रश्न की पहचान करें जो मूल्यांकन की कौशल का परीक्षण करता है। पहला है इसमें, आज आप जो पुस्तकें पढ़ते हैं वे ऋग्वेद से किस प्रकार भिन्न है। सेकंड है इसमें पुरातत्व को परिभाषित कीजिए। थर्ड है इसमें हड़प्पा सभ्यता के लोग औजार बनाने के लिए किन धातुओं का प्रयोग करते थे। चौथा इसमें हड़प्पा सभ्यता स्थल की खोज कब की गई थी। तो ये चार ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका जो ऑप्शन नंबर 1 है। आज आप जो पुस्तकें पढ़ते हैं वे ऋग्वेद से किस प्रकार भिन्न है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने लगभग 15 क्वेश्चन जो कि CDP के कवर कर लिए हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन होंगे जो कि इसी शिफ्ट में पूछे गए थे, तो आगे के जितने क्वेश्चन होंगे उनको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो उसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा देना। इससे जैसी हमारी न्यू वीडियो आएगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन चले जाएगा। तो I hope आपको इस वीडियो से थोड़ा बहुत हेल्प मिली होगी। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.